बच्चों का दाएं से बाएं घूमना या नाभि के ऊपर में। गाइज, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि प्रेगनेंसी के दौरान जब तीसरा या चौथा महीना स्टार्ट होता है, बच्चे हलचल करना भी स्टार्ट कर देते हैं। ये कुछ बच्चे तीसरे महीने पे हलचल करते हैं, वो किसका संकेत होता है? कुछ बच्चे चौथे महीने से हलचल करते हैं, इसे किस चीज़ से कोरिलेट किया जाता है, यहाँ पे ये बात की जाएगी। साथ ही साथ ये चीज़ें भी कि कुछ बच्चे माँ के पेट के अंदर दाएं से बाएं साइड जाते हैं, कुछ बच्चे नाभि के ऊपर ज़्यादा हलचल करते हैं, कुछ बच्चे नाभि के नीचे ज़्यादा हलचल करते हैं, कुछ बच्चे जो होते हैं बाएं साइड से लेके दाएं साइड तक मूव करते हैं। इस तरह की चीज़ें होना या कभी ऐसा एक्सपीरियंस करना कि बच्चा बिल्कुल हलचल नहीं कर रहा है, उस टाइम में एक माँ क्या करेगी, कौन सा ऐसा छोटा सा नुस्खा अप्लाई करेगी जिससे बच्चे की हलचल जो है वो अचानक से आ जाएगी। और बच्चों का जो हलचल है वो बहुत बड़ा संकेत देता है। किस चीज़ का संकेत देता है, इस बारे में इस वीडियो के अंदर कंप्लीट आपको जानकारी दी जाएगी। मैं अपना और मेरी कुछ सब्सक्राइबर के एक्सपीरियंस को भी यहाँ पे शेयर करने वाली हूँ। सो गाइस, चलिए वीडियो को स्टार्ट किया जाए। वेलकम, मेरा नाम है श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए हैं इस चैनल पे, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर वीडियो को बस आप लाइक कीजिएगा। यहाँ हम बात करते हैं बच्चों की हलचल से रिलेटेड। जब भी बच्चे की हलचल आ जाती है या यूं कहें कि पहली हलचल आती है, एक माँ के लिए ये एक्सपीरियंस करना बहुत खुशी की बात होती है। कह सकते हैं कि इसको शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता है। ये इतना अच्छा लगता है एक महिला को जब उसका बच्चा पहली बार किक्स करके कुछ उसे बताना चाहता है या ये बताना चाहता है कि हाँ अब उसे हलचल करने आ चुका है। कुछ महिलाएं जो होती हैं वो ऐसा एक्सपीरियंस करती है कि प्रेगनेंसी के तीसरे महीने में उन्हें हलचल आनी स्टार्ट हो गई। कुछ महिलाओं को चौथे महीने में हलचल आती है। देखिए, बच्चे की हलचल तीसरे महीने में आए या चौथे महीने में आए, अगर बच्चे की babykicks आपको दे रहा है तो ये एक गुड न्यूज़ इस बात का है कि आपका बच्चा पूरी तरीके से स्वस्थ है और उसकी जो डेवलपमेंट है वो लगातार आगे तक चल रही है। यहाँ और हम बात करेंगे हलचल से रिलेटेड। ये चीज़ें कही जाती है कि तीसरे महीने में वही बच्चे हलचल करते हैं जो कि टाइमली अपने हर माइलस्टोन को पूरा करते हैं, यानी कि एक महीने में उनके शरीर का जितना डेवलपमेंट होना चाहिए वो कर लिया, फिर दूसरे महीने के बराबर भी कर लिया, तो अचानक से तीसरे महीना कंप्लीट होते ही बच्चे का बॉडी स्ट्रक्चर पूरी तरीके से डेवलप हो जाता है, जिस कारण से वो वो करने लगते हैं babykicks. लेकिन कुछ बच्चे चौथे महीने में करते हैं तो वो थोड़ा लेट से डेवलप होते हैं माँ के पेट के अंदर पूरी तरीके से। जब शरीर की जो संरचना होती है, बॉडी स्ट्रक्चर, वो कंप्लीट होने के बाद ही बच्चों की हलचल आती है। तो किसी में पहले होना, किसी में लेट होना, लोग अलग-अलग चीज़ों से कोरिलेट करते हैं। बस सच्चाई यही है कि हर बच्चा अपने हिसाब से टाइम लेता है, तो इस चीज़ को ध्यान में रखिए। साथ में ऐसा देखा गया है कि बहुत बार बच्चों की हलचल नहीं आती है, तो एक माँ को घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आपको कुछ मीठा खाना है और टहलना है। देखिएगा अचानक से 10 मिनट के अंदर babykicks आना बहुत आसानी से ये चीज़ें देखा गया है। मैंने भी, मेरी सब्सक्राइबर ने भी ये चीज़ें एक्सपीरियंस किया है। ये जो नुस्खा है ये गांव की महिलाओं का नुस्खा है, हमेशा कारगर होता है। मीठा खाने के लिए आप चॉकलेट या कोई मिठाइयाँ खा सकते हैं। अगर कुछ घर में अवेलेबल नहीं है तो आप गुड़ खा सकते हैं। जो भी चीज़ें आप खाना चाहिए आपके ऊपर डिपेंड करता है। साथ में ये चीज़ें भी कहना कि बच्चों की जो हलचल होती है वो कुछ एक दिन में कितनी बार आती है, मेरी कुछ सब्सक्राइबर ने पूछा। गाइज़ अगर आप गूगल पे सर्च करोगे ना तो ये आपको बताया जाएगा कि आपको एक दिन में 10 बार 12 बार आना चाहिए, लेकिन बच्चे इतना भी हलचल नहीं करते हैं। एक दिन के अंदर मिनिमम 2 या 3 बार आपको हलचल महसूस हो सकती है, ज़्यादा से ज़्यादा 10 या 12 बार आसानी से हो सकती है अगर आप नोटिस कर रही हैं। या बहुत बार होता है जब रात में आप सोते रहती हैं तो बच्चा हलचल करता है, जब दिन में आप जगे रहती हैं तो बच्चा सोया रहता है। तो इस तरह की चीज़ें जो होती है माँ और बच्चे के बीच आँख मिचौली वाले गेम होते हैं वो होते रहते हैं। Thanks for watching guys, मिलती हूँ आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।